Hello friends, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel Pourush Photoshop camera and mobiles में। आज हम बात करेंगे निकॉन के D seven fifty को मैनुअल कैसे चलाएं और क्या इसकी सेटिंग कैसे करें वगैरह वगैरह। ठीक है फ्रेंड्स, वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें एंड मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। ये है निकॉन का डी सेवन फिफ्टी, ये देख लीजिए आप। हाँ जी फ्रेंड्स, तो सबसे पहले देखिए ये है स्विच, ये ऑफ कैमरा, ये ऑन। ठीक है फ्रेंड्स, ये है, इसको ऐसे करोगे तो इस डिस्प्ले में लाइटिंग। ठीक है फ्रेंड्स, और ये है मोड सेलेक्ट करने के लिए, ये देखिए ये एम पे manual mode. ठीक है फ्रेंड्स, अब ये देखिए ये है इसका एक्सपोजर, इसको आप ये की दबा कर रखें और इसे कम ज़्यादा कर सकते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, और अब मैं आपको दिखाता हूँ इसके I S O के बारे में। ये देखिए, ये है शॉर्टकट की इस I S O की, इसको दबाइए, यहाँ आ रहा है I S O, ये देखिए ये ढाई सौ, three twenty, four hundred, five hundred, ये जितना आप ऐसे शॉर्टकट की। ठीक है फ्रेंड्स, और ये है वाइट बैलेंस का, ये देखिए ये इससे ये डी टू, डी थ्री और ये सब चेंज होता है, और इससे ये केल्विन कलर ये आप चेंज कर सकते हो इसे डायरेक्ट। ठीक है फ्रेंड्स, ये हो गया शॉर्टकट की वाइट बैलेंस का। एंड अब मैं आपको दिखा देता हूँ अंदर से सेटिंग्स। एक्सपोजर के लिए आपको सीधा ये ये स्पीड के लिए, ये देखिए आप स्पीड इससे कम ज़्यादा कर सकते हैं, one sixty, two hundred, two fifty वगैरह। और ये है इसका अपर्चर कम ज़्यादा करने के लिए। ठीक है, और ये अपर्चर तो आपको पता ही है कम ज़्यादा क्यों किया जाता है, क्योंकि फोटो अगर डार्क आ रहा हो तो इसको अपर्चर को कम कीजिए और लाइट आ रहा हो तो इसको बढ़ाइए। और I S O को भी आप उस हिसाब से सेट कर सकते हैं। अब मैं आपको दिखाता हूँ वाइट बैलेंस का, तो ये शॉर्टकट तो मैंने आपको बता दिया। अब वाइट बैलेंस अंदर से कैसे सेलेक्ट करें, ये देखिए ये है मेन्यू और इसकी पूरी सेटिंग्स मैं आपको बता देता हूँ। तो फ्रेंड्स देखिए ये है सेट पिक्चर कंट्रोल। सबसे पहले आपको मेनू बटन प्रेस करना और इसकी सहायता से आपको इस पे जाना है। ये देखिए मूवी सेटिंग्स मेन्यू, और इसके अंदर जाने के बाद ये सेट पिक्चर कंट्रोल, इसके अंदर देखिए ये मोड है, standard, natural, neutral, vivid, monochrome, portrait and landscape and flat. तो अब इसके अंदर आप जो चाहो वो सेलेक्ट कर सकते हो, लेकिन विविड इसको ज़्यादा यूज़ किया जाता है। विविड ओके कर दीजिए। उसके बाद ये आ गया वाइट बैलेंस। वाइट बैलेंस के अंदर देखिए ये ऑटो है। ऑटो में आप नॉर्मल और ऑटो वन नॉर्मल और auto two keep warm lighting colour, इनमें से आप जो सेलेक्ट करना चाहो कर सकते हो। और ये है इंसेंडेशन, इसको भी आप सेलेक्ट कर सकते हो। ये फ्लोरोसेंट, इसके अंदर ये छः देखिए sodium vapour lamps, warm white fluorescent, white fluorescent, cool white fluorescent, day white fluorescent, day light fluorescent, high temperature mercury vapour, ये इनमें से जो चाहो सेलेक्ट कर सकते हो। ये डायरेक्ट सनलाइट, इसको आप डायरेक्ट ही सेलेक्ट कर सकते हो। ये है क्लाउडी, इसको भी आप सेलेक्ट कर सकते हो। और ये है शेड, शेड को भी आप सेलेक्ट कर सकते हो। ये है कलर टेम्परेचर शूज, ये है कैल्विन वाला, इसके अंदर आप ये कैसा कलर करना चाहते हो, ये कैल्विन मोड के अंदर आप इसको जैसा कलर चाहो वो आप सेट कर सकते हो। ये इसके अंदर ये ये देखिए, ये इसके अंदर ये डिस्प्ले भी दिया हुआ है कलर का। ये नीचे मैग्नेटा, बीच में लाइट येलो, ऊपर ग्रीन, जो आप एडजस्ट करके ये जो करना चाहो वो कर सकते हो। ठीक है फ्रेंड्स, तो ये होने के बाद आप ये देखिए कि प्रीसेट मैनुअल, प्रीसेट मैनुअल के अंदर ये मोड है D one, D two, D three, D four, D five, D six. ठीक है फ्रेंड्स, अब इसको आप डे नाइट के हिसाब से सेट कर सकते हो। ये डी टू, ये डी थ्री, और इसके अंदर आप फिर वो कैल्विन अलग से सेट कर सकते हो। कलर टेम्परेचर आप अलग अलग सेलेक्ट कर दीजिए डे नाइट और उसके हिसाब से, फिर आप डायरेक्ट शॉर्टकट से वाइट बैलेंस चेंज कर सकते हो, जैसे मैं आपको दिखाता हूँ। अभी मैं सेलेक्ट करता हूँ डी फोर। ठीक है फ्रेंड्स, अब आप ये देखिए, ये वाइट बैलेंस दबाया और ये देखिए ये डी टू हो गया, ये डी थ्री जीरो, ये जीरो जीरो, ये ठीक है फ्रेंड्स। और ये आ रहा है कैल्विन कलर टेम्परेचर। अब आप इसको जो चाहो वो कर सकते हो वाइट बैलेंस। और और मैं आपको क्या दिखाऊं, ये हो गया, ये I S और नॉर्मल, और ये इन सब के बाद ये तो फोल्डर ऑप्शन, फाइल नेम वगैरह है। इमेज क्वालिटी आप इसको जे पी जी फाइन या जे पी जी नॉर्मल, नेफ्ट्रो जो चाहो, लेकिन जे पी जी फाइनल मैंने ओके कर रखा है। और इमेज साइज आप जो खींचना चाहो ट्वेंटी फोर लार्ज, ये लार्ज फाइल है six zero one six into four zero one six Twenty four point two M milli ampere megapixel से होता है। और ये मीडियम है four five one two and three double zero eight ये, और ये स्मॉल, इसके अंदर जो आप साइज रखना चाहो वो रख सकते हो इमेज की क्वालिटी के हिसाब से, ठीक है। और ये इमेज एरिया, ये चूज एन इमेज एरिया, जो आप इमेज एरिया रखना चाहते हो। ये camera full frame full frame के साथ आता है। और ये J P G compression, size property वगैरह, ये नेफ्ट और रिकॉर्डिंग, वाइट बैलेंस वगैरह ये हो गया, ठीक है फ्रेंड्स। वो तो ये कैमरे के अंदर ये फोटो शूटिंग मेन्यू ये कैमरे का है, और इसके अंदर भी ये सेम मोड ही है। ये देखिए इसके अंदर आप वीडियो के अंदर जो मैंने वो बताया सब वो वीडियो का दिखा दिया था, लेकिन वो सब सेम ही है इसके अंदर, नथिंग डिफरेंस, कोई डिफरेंस नहीं है, ठीक है फ्रेंड्स। और ये सेट पिक्चर कंट्रोल, ये विविड, ये active D lighting, colour space, S R G B, manage picture control, save edit and ये S D R dynamic area, active D lighting, vignette control and auto distortion control, long exposure, I S I I S O, N R, ये I S O sensitivity और ये सब हो गया, ठीक है फ्रेंड्स। ये इसके प्लेबैक मेनू है, इसके अंदर आप ये प्लेबैक फोल्डर वगैरह देखिए, delete, playback folder name, hide image, playback display option, image review, after delete, rotate tail, side show वगैरह, ये सब फ्रेंड्स इसकी सेटिंग्स है। और ये रिटच मेन्यू के अंदर भी इसके अंदर D lighting, red eye correction, trim, monochrome, filter effect, colour balance, image overlay, N A F raw processing, resize, quick retouch and stenet, distortion control, fish eye, colour outline, colour sketch, perspective control और ये miniature effect, selective colour, ये सब इसके हैं एक्स्ट्रा फीचर के अंदर, ठीक है फ्रेंड्स। और ये निकॉन का डी सेवन फिफ्टी, इसके अंदर ये लेंस आता है twenty four, full frame lens है ये, twenty four into one twenty zoom है इसका। और जो हाफ फ्रेम आता है उसके अंदर आता है जूम एटीन से शुरू होता है, ठीक है फ्रेंड्स। और ये इसके अंदर देखिए एम ए मैनुअल ऑटो, और ये नॉर्मल एक्टिव, और ये we are effect on off, ठीक है फ्रेंड्स। तो ये इसका जूम इतना है, ये देखिए आप एक सौ बीस जूम है, सौ फिल्म के साथ है, ठीक है फ्रेंड्स। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें एंड मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.